तो वो कैसे लाएंगे वो मैं पहले बताना चाहूंगा पिन क्रेट करना होगा आपने लैप्टाप के लिए मतलब अब जब लग इन करने जाओगे तो यह पहले पीन पूछेगा इन फीचर अगर आपका लैप्टाप चूरी जाता है तो आप माइक्रोसफ अकाउंट लॉग कोई सेटिंग ओन करनी है कोई सेटिंग को स्कीप करना है उससे समझ में नहीं आ रहा था तो उसने मुझे फोन लगया और मेरा गाइडन्स लिए तो मुझे लगया यह तो प्रब्लम सबके साथ हो सकती है लोग अपने स्टड़ी के लिए लैप्टाप और करते है अपनी व बार लैप्टाप करते हो तो कौन कोई सी चीजों को आपको धान में रखे लैप्टाप की सेटिंग को करना चाहिए मैं आपको स्टेम बाइस बताने वाला हो साथी में जो लैप्टाप आपने ओर के ओन लान एक्शोली तो आप अनलाइन में बता है कि इसमें 8-10 भी राम ह यह प्रोसेसर है, तो वही laptop आपको मिलाई की नहीं मिलाई, वोница आप कहाई से चेक कर सकते हैं, और पहले desktop की settings आप कहाई से कर सकते, desktop की icon आप कहाई से ला सकते हैं, इसे धेर सारी सीज़े मैं एक साथ या पर बताने अलाओ, और साथी मैं आपको बताने अलाओ, कुछ laptop करने वाले हो तो यह वीडियो ज़रूर देखिए क्योंकि शायद आप भी यह चीज़े नहीं जानते होगे तो चलिए मैं सब्सक्राइब करता हूँ शुरू करते हैं आज का यह इंट्रेस्टिंग टॉपिक लेट्स विडियो में लेकिन पहले उसे अन्बॉक्स महीं आपे क जो कि आपको दिखा रहा है पर आप पर अन्बॉक्स कर लेते हैं यह चैनल नहीं इसले एक एक चीज में आपको बताऊंगा और साथी में आपको इस लेप्टॉप की सेटिंग होने के बाद मैं आपको यूजफुल टीप्स बताऊंगा तो चलिए पहले मैं आपको दिखा पाता हो लेप्टॉफ स्टाट करके तो चलिए इसने लेफटॉफ को मैं कर रहा हो यहां पर ओपन और इसे कर रहा हूं मैं आप च्टाट फटब आपको प्रोसीजर में आपको बताने हो लोग कि श्टेप बाए स्टेप करना क्या है तो यहां पर देख सकते हैं प्लिनो का लोगो आ चुका है और यहां पर इंजेस्ट मुवमेंट लिखके आएगा पहले यह क्या करेगा कुछ फाइल्स को विंडूस की फाइल्स को यहां पर पहले अरेंज करेगा प्रॉपरली आपके लिए और उसके बाद स्टार्ट अप होगा अब क्या-क्या स्टार्ट अप की सेटिंग है यहां पर आपको देखने मिलेगी तो चली विंडूस 11 मेरे लैप्टॉप में अवैलेबल है जिसका लोगों आपको दिखाए दिया अभी और सबसे पहले यहां पर इस इस राइट कंट्री और इजिन यहां पर आपको कंट्री सेलेक करनी तो मैं पहले इंडिया सेलेक करूंगा यहां पर यह बेसिक यहां पर आपको सिलेक करना है इंग्लिश इंडिया जो कि आपका कीवोड का लियाओट रहेगा तो मैं इंग्लिश इंडिया यहां पर सिलेक करूंगा येस करूंगा उसके बाद आपको यहां पर इंटरनेट करना होगा तो मैं यहां पर क्लिक करता हूँ क्योंकि यह हमार इंटरनेट Wi-Fi का नाम आपको यहाँ पर दिखाए दे रहा है उसके बाद मैं पासवर्ड डाल दूँगा तो यहाँ पर मैंने पासवर्ड डाल दिया है मैं next बटन पर क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पर आप देख सकते ही यह process हो जाएगा मतलब हमें पहले इसे network से connect करना बहुत ज़रूरी है तो मैंने इसे connect कर लिया Wi-Fi से मैं इस next करूंगा चेकिंग फॉर updates आ रहा है अगर आपके पास Wi-Fi नहीं है तो मुझाल को अट्सपोट एक्टिवेट करके आप laptop की Wi-Fi से connect कर सकते हैं तो यहां पर Wi-Fi connect करना आपके system को बहुत ज़रूरी होता है जो भी Windows की latest update है यह आपडेट करना तो बहुत ज़रूरी है मैं आपको कहता हूं कि हमेशा पहले laptop लेने के बाद आप इंटरनेट करिए करिए क्योंकि आपडेट होना Windows का बहुत ज़रूरी होता है उसके बाद यहां पर प्लीज रियू द लाइसंस एन अग्रिमेंट यह options आ रहा है तो यहां पर मैं एकसेप्ट करता हूं क्योंकि यह लास्ट अपडेट जून 2021 का मिल रहा है मुझे यहां पर तो मैं इसे एकसेप्ट कर देता हूं Windows का नया अपडेट यहां पर इंस्टॉ अपट इवाईस का नाम रखें तो मैं यहां पर इवाईस का नाम रखें वहुआ हूं मैं आपका नाम धी यह रख सकते हैं मैंने नाम दे दिया अख्शे इस तरह से आप अपने vut निए को नाम दिजाए फिल्ए करना जर लब को मैं आपको बताऊंगा step by step जाई नाम दीजिए next कीजिए just a moment जब कभी भी आप कोई भी step से आपके क्या कर रहा है आपके windows के अंदर files तैयर कर रहा है जैसे आपका एक user account आपने बनाया तो आपके लिए एक file यापे तैयर हो रही आपके नाम से basically जहां पर क्या होगा आपका एक login account तैयर होगा सारी चीज़े तैयर होगी तो इसलिए step by step वो क्या होगा रहेगा जब भी यहां पर system add करते हो तो उसके setup को यहां पर generate करता है उसकी system files को यहां पर generate करता है और वो बार बार एक दो बार तो कम से कम restart कर लेगा यहां पर दिखाए दे रहे आपको just a moment लिखे आ रहा है और वो process कर रहा है उसकी बाद यहां पर unlock your Microsoft Express लिखे आ रहा है तो यहां पर आपको sign in बटन पर क्लिक करना है Microsoft का account sign in इसलिए कीजिए यहां पर क्योंकि यहां पर जब आपने laptop खरीद रहे हो तो basically आपके बस Microsoft का account होना चाहिए यहां पर आपके बस Microsoft का account इसलिए होना चाहिए क्योंकि Microsoft का Windows या फिर Microsoft की जितने भी store के उपर applications रहते वो आप इस Microsoft का account से ही download install कर सकते तो let's go ahead and sign in तो अगर आपके बस Microsoft का account नहीं तो Microsoft website पर जाकर आप account बना सकते हैं वैसे भी यहां पर account नहीं है तो यहां पर create one button भी मिल रहा है आपको तो मैं यहां पर create one button पर click करके एक नया account बना लेता हूँ यहां पर direct यहां पर sign in बटन पर click करके sign in कर सकते हैं अगर आपके बस account है तो मैं create one button पर click करके account फटापट बना लेता हूँ यहां पर मैंने Microsoft का account बना लिया है आप देख सकते हैं और उसे login भी कर लिया है मतलब यहां पर create one button पर click करके आपका e-mail id डाली है फिर आपका नाम और password भी select कर लीजे उसके बाद यहां पर email पर OTP आता है और OTP डाल दीजे तो बहुत simple steps है मतलब यहां पर Microsoft का account बनाने के लि यहां पर आगे आने के बाद important चीज़ है create pin अब आपको यहां पर pin create करना होगा आपने laptop के लिए मतलब आप जब laptop login करने जाओगे तो यह पहले pin पूछेगा उसके बाद ही login होगा यह security purpose के लिए रखना ज़रूरी है आपके तो आपका laptop आपके से कोई और access ना कर पाए आप यह चेक कर सकते हैं वह भी आप include कर सकते हैं फिलाल मैंने एक pin टायर कर लिया है simple सा चार डिजिट का और ok बटन पर क्लिक किया pin टायर करते समय री इंटर करना है मतलब दो बार वही pin इंटर करना है उसके बाद choose privacy setting for your device यह सारे options आपको दिखाए दिरें जैसे location हो गया यह find my device बहुत सारे लोगों पदा नहीं कि यह फाइंड माई डिवाइस लैफ टॉप में भी setting आती है तो यह भी आपर enable करके रखिया find my device जिससे क्या होगा in future अगर अगर आपका laptop चूरी जाता है तो इसे आपको by default यहां पर enable setting मिल रही है उन सभी को enable ही रखिये तो यहां पर सारी चीज़े इनेबल होने के बाद आपको accept करना है so find my device बहुत काम की चीज़े उसे तो ज़रूर रखिये basically वह by default enable रहता ही है तो इसके बाद प्रोटेक्टिव डिवाइस से स्क्रीन आ रहे है औ तो मेरे काईल से इसके अभी ज़रूरत नहीं क्योंकि already हमने find my device on किया है तो यह करने के ज़रूरत नहीं क्योंकि आप लिनाव पर account तायर होगा वो सारी चीज़े होगी तो इसलिए मैं इसे skip कर रहा हूँ यह वाली चीज़े को तो यह जो होता है basically हर एक अलग-अलग software company त तो मैं इसे skip कर रहा हूँ फिला तो उसके बाद let's customize your experience या पे Microsoft की तरब से उन्होंने बोला देखी उन्होंने बोला कि आपके experience को personalize करने के लिए tips और ads हम आपको बेजेंगे हमारी तरब से तो उसके लिए आप किसमें रूची रखते हो basically आप entertainment के लिए laptop यूज़ को रहे के लिए school के लिए तो आप यह चेक कर सकते हैं और जरूरी यह फिल करना है इसे आप skip भी कर सकते हैं बाद में इसकी setting आप change कर सकते हैं तो फिलाल इसको आप skip कर दीजे क्योंकि यह Microsoft की तरब से एक additional option है जिससे Microsoft को suggest करेगा tips करेगा या Microsoft Store पे जो application दिखाए देंगे वो जो आप में application आपको suggest करेगा वैसे तो उसकी विदरोद नहीं है आपे उसके वाद यूज यूज फोन फ्रॉम यूज पीसी तो अगर आपका फोन आपके PC से यूज करना है तो यह setting भी बाद में आप कर सकते हैं और इसके लिए मैंने आल्रेड वीडियो बना है कि वही किस तर फोन में आयो कॉल मैसेजेस सारी चीज़ी आप चेक कर सकते हैं तो बस आपको यह पर scan करना है और आगे process करना है continue यह starting के ताइम पर ज़रूद नहीं इसलिए मैं से skip कर रहा हूं कैसे अपने computer या laptop के साथ आपने फोन को करने रिक कर से इसका एक dedicated video मैंने बनाया जिसकी link इसके लिए यह पर बोला है कि word, excel और powerpoint आपको यह पर मिल रहा है तो यह पर क्लिक कर सकते हैं और इसे आप मतलब यह पर ले सकते हैं और अगर यही laptop से मैं आपको लेना चाहते तो description में इसकी link भी दी है Amazon से अपने पर्चिस कर लिया है बिसलिए एक office user के perspective सी यह laptop बहुत य और यह पर RAM वगेरा जो डीटेल से मैं आगे आपको बताऊंगा इसमें कितनी RAM वगेरा है जो कि अगर आप खरीद ना चाहते और पीस यूज के लिए तो आप खरीद सकते हैं जिसमें आप Microsoft Excel यह पाउपन में प्रेजेंटिशन माना है Microsoft Word में काम करना है तो उसके लिए यह सारी सेटिंग्स हमने कर ली है जो रिक्वाइड सेटिंग्स ती अब आप देख सकते हैं गेटिंग तिंग्स रेडी फो यू इस माइट टेक ऑफ फ्यू मिनिट्स डों टर्न आफ यूपीसी इसे चालो रहने देजिएगा और एक इंपोर्टन बात जैसे आप लाफटोप करने लिए तो उसे पहले चार्जिंग पर लगा लीजिए क्योंकि यह सेटिंग्स आपको करनी पड़ती है और इसके लिए लगबग 5-10 मिनिट लगेंगे लगेंगे तो जब आप लेफटोप लेते तो जाहर से बाते उसमें वह चार्जिंग पहले से नहीं रहेगा तो च यहां पर यहां पर हमारा लैप्टॉप रीडियो चुका है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह ब्राउजर आपको डैरिकली मिल जाता है बिकाउज यह माइक्रोप को तो माइक्रोप एच ब्राउजर मिलेगा मैं रेकमेंड करूंगा कि अगर आप च्रोम जादा यूज़ करते तो पहले प्रोम ब्राउजर यहां पर डाल दीजिए प्रोम में बहुत सारे एक्स्टेशन होगा राकि आमें आदत होती है तो प्र राइट क्लिक करने के बाद यहां पर आपको नीचे परस्नलाइज में क्लिक करना है परस्नलाइज भी क्लिक करने के बाद आपको यहां पर नीचे थीम्स में क्लिक करना है themes में जाने के बाद यहाँ पर desktop icon settings यह option आपको दिखाए दे रहा है यहाँ पर click करना है जैसे आप click करोगे look at here एक pop up आईगा चोड़ा सा जिसमें आपको select करना है आपको computer चाहिए आपको users files चाहिए तो वो भी ले लो network चाहिए network icon भी आप ले सकते और यहाँ पर control panel भी ले सकते हैं यह सारे icons यहाँ पर आपको दिखाए देंगे वैसे network icon की इतनी ज़रूद नहीं है तो सारी चीज़े यहाँ पर आप सेटिंग में जाओ परस्नलाइज में जाओ सारी चीज़े आप यहां से जाकर परस्नलाइज कर सकते हैं तो यह सारी बैसिज़े बैग्राउंड बदलना है colors, themes, lock screen वगरा सब कुछ यहाँ बदल सकते हैं तो basically laptop लेने के बाद क्या क्या सेटिंग करनी है आपको यहाँ पर दिखाए दिया laptop किस तरह से स्टार्ट होगा तो अब यह वर्ड एक्सल पाउरपोइंट भी स्टार्ट करके देख सकते हैं Microsoft Excel इंस्टार्ट हो चुका है जो कि 2021 मुझे मिला इसके साथ और मैं इसे open काता हूँ यह रहा, so Microsoft Excel आपको दिखाए दे रहा है, okay शालो हो चुका है साथ में you got it office करके लिख्या आएगा यहाँ पर आपको इसका भी configuration करना पड़ेगा, next करना पड़ेगा उसके बाद confirm करना पड़ेगा यहाँ पर क्योंकि जो same account आपने login किया है उस account को आप यहाँ पर जब login करोगे, Excel चालो करोगे वर्ड चालो करोगे तो वो सबसे पहले आपका प्रोड़क्ट है यह पहला है तो आपके email id से यह activate हो जाएगा आपको एक प्रोड़क्ट की confirm किया जाएगा, office, home and student यह आपको यहाँ पर confirm होगा क्योंकि यह लिनो ने अल्रेडी दिया है इसके अंदर, so Microsoft की तरप से यह आपको एक Windows मिलता है जो तो यह office मुझे मिल चुका है, ठीक है, यहाँ पर मैं से next करता हूँ, don't say it, optional data पर क्लिक करूँगा क्योंकि मुझे optional data की ज़रुदा नहीं and finally इसे done कर देता हूँ, तो यह चोटी से settings है, जो आप word excel है, powerpoint में से कोई भी application start करोगे तो यह pop-up आएगा आएगा, और यहाँ पर करके आप देख सकते हैं, उसके लिए क्या क्या करना है, तो बेसिक जो required settings है, वो मैंने बता दी, अब कुछ important बाते हैं, जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, इसके बाद क्या क्या ध्यान में रखना है, laptop लेनी के बाद, वैसे इस laptop की खासियत में बता देता हूँ, इस इस तरफ इस slider को करूँगा, छूटा सा एक notch दिया है, जिससे मैं इस तरफ करूँगा तो यह बंद हो जाएगा, और इस तरफ तो यह हो जाएगा, चालूँ, और यहाप आपको इससे remove करना पड़ेगा, camera डेखने के लिए, अभी तक मैंने इस remove नहीं किया, यह आप camera जो चलू हो जाएगा, तो आपको लायू लेक्षिस लेने, तो यह चलू रखिए, नहीं तो बंद रखिए, नॉर्मली इससे क्यूं दिया गया है, अपनी यह सुना भी होगा, जो mark जुकर बैक है, उन्होंने अपने laptop के जो camera है, उसके आगे उन्होंने tape लगा दिया था, ऐसे camera के आगे, क्यों लगाया था, क्योंकि कोई भी आपका camera hackers hack कर सकता है, अगर आपके सामने कोई application open भी नहीं है, तो भी hackers ऐसा कोई application install कर सकते, जिससे आपकी camera से directly वो pictures आपके लायू videos capture कर सकता है, तो इसलिए उन्होंने यह एक नया आड कर दे लिए, उन्होंने कापी अ आपे बताने चाहूंगा, तो यहां पर आप अपने laptop का application भी देखना चाहते कि कौन सा रहा में क्या है, कि नहीं exactly, जो आपने order किया है, basically, वो भी आपके लिए देखना बहुत जरूरी है, और मैंने कौन सा order किया है, यह भी आपको दिखाए देगा भी, तो basically क्या करना है, यह जो this PC icon दिखाए दे रहा है, इसके पर आपको right click करना है, और right click करने के बाद यहां पर properties में जाओगे, जैसे आप यहां पर properties में जाओगे, यहां पर सारी चीज़े आ जाती है, यह प्रोसेसर 11th generation का i3 का processor, बराबरे यही मैंने order किया है 11th i3, 11th generation i3, जब भी आप order 12th generation auto pro, i5 order कर रहे है, तो i5 ने Intel 5, Intel 5 order कर रहे है, तो 11th generation का मैंने order किया है, और उसके बाद 8GB RAM यहां पर आपको दिखाए दे रहा है, उसके बाद device ID यहां पर दिखाए दे रहा है, product ID दिखाए दे रहा है, यह सारी चीज़े मैं यहां पर बलर रखूंगा, क्योंकि वह सा अपरली यूज के से करना, इसका performance बढ़ाने के लिए, इसकी battery life बढ़ाने के लिए, यह भी बहुत सारी चीज़े, इससे securely के सारी चीज़े मैं step by step आपको यहां पर बताने होगा, सबसे पहली tips में आपको दोगा कि आपको laptop को up to date रखना, इसका Windows है, वो update रखना है, update रखन नहीं, Windows को आप up to date, update रखो, और उसके अंदर जो Windows Defender है, उसे आप on रखो, बिसलिए वो on ही रहता है, आपको आपनी करना है, क्योंकि वो up setting भी available रहता है, लेकिन अगर आपके Windows को अपने update रखा है, Windows Defender अगर आपका active है, तो आपको पोई antivirus की जुरूत नहीं, मेरे साब से तो पोई antivirus की जुरूत नहीं, मेरे office में यहाँ पे 7-8 laptop है, जहाँ पे जिसमें basically हमने बस Windows Defender ही रखा है, पोई antivirus नहीं रखा है, और हम पिछले कुछ सालों से सियूज कर रहे है, तो मैं आपको बताऊंगा कि अलग सा मतलब थर्ड पार्टी antivirus लेनी की जुरूत न वह unnecessary क्या करता है, आपके laptop को यहाँ पे slow कर देता है antivirus भी, तो इसलिए आपको antivirus यहाँ पे जुरूरी नहीं, पहले मैंने बता दिया, तो यह पहली चीज़ याद रखना है कि मैं laptop को protect करने के लिए आपको up-to-date रखना है, जिससे आपका Windows Depender जो antivirus Windows की तरब से वह भी आजकल पेंटराइज होगरे, यूजर नहीं करते हैं क्योंकि सारी storage हम online रखते हैं या फिर फाइल शेरिंग के लिए हम telegram होगरा, बहुत सरी cc use करते हैं Google Drive वगरा वगरा, उसरा tips में आपके laptop को find my device on होना चाहिए, जो कि setup के दारान मैंने आपको बता है, वो भी security के लिए यूसफुल है, laptop इनके साथ आपको गूम होगे, तो find my device से आप उसे find कर सकते हैं, तीसरी चीज में आपके बताना चाहोगा, आपके laptop को pin over password होना चाहिए, जो कि already मैंने starting में बता है कि pin setup कैसे करना है, चौती चीज में आपके laptop के अंदर आप power saving mode जो देना, power saving mode उसे आप activate कर अब इसे कैसे on करना, activate करना है, अल्डेडी मैंने बौट सरी वीडियो बने उसे settings में बताया है, description में लिंक दूँगा, computer की setting का पुरा पुरा detail वीडियो बनाया है, इसकी link आपको description में लेगी, अब यह power setting mode में होता है, basically, इसमें मतलब जैसे ही, आप screen time set कर सते हैं, आप screen प आपको बढ़ानी है, तो battery आप कम यूज कर लोगी हो, कम drain होगी, तो वो फिर battery life automatically, battery cycles वहाप बढ़ने वाले है, तो जब आप laptop नहीं यूज कर रहे है, तो automatically वो power saving mode क्या दरता है, उसका screen जो है, वो log off कर देता है, या फिर screen को बंद कर देता है, जिससे बहुत कम power ही utilized होता ह तो इसलिए power setting, power saving mode की settings, वो ज़रूर आप set कर लो, उसका already मैंने dedicated video बनाया, जिसमें settings अब संजा है, तो description में लिए ज़रूर चेक कर लेना, power saving mode तो इसलिए मैंने बता है, ताकि battery life बढ़े, लेकिन laptop को performance अगर आपको बढ़ाना है, तो laptop को cool रखना बहुत ज़रूरी, आप को cool रखना मतलब फ्रीज में रखना है, नहीं, ऐसा नहीं करना है, laptop को basically आपको क्या करना है, cooling pad पे रखेगी है, तो well and good, लेका इधर 30-35,000 का laptop ले रहो, तो पात्सोर रख को cooling pad के खर्चा कर दो, cooling pad ले लो basically, cooling pad से basically क्या होता है, आपका जो laptop heat होता है, वो heat exhaust हो जाता हो ज़ लेका रहा हो, और obviously में लगबग सभी laptop पे cooling pad यूज करते है, और ज्यादो तर लेफटोप अप इस तरह सिर्फ अगर आप cooling pad नहीं यूज करते हो, तो आप laptop फूरा ground पे टच करके मत रखो, at least वो basically space रहना चाहिए, ताकि नीचे से जो उसके exhaust है, fan की जो गरम आवा निकलरी पहल से जो गरम आवा निकलरी laptop की से वो बाहर चरी जाए, तो इसलिए laptop को थोड़े से height पे रखा करो, हाँ, laptop का नाम lap है, मतलब आप लेके बेट जाओ, लेकिन मैं वो recommend नहीं करोगा, क्या क्योंकि laptop heat होता है, गरम होता है, तो आप भी comfortable नहीं समझोगे काम करने के लिए, ह क्योंकि touchpad बार-बार यूज़ करने से touchpad भी fail होता है, मैंने देखा अलड़ी, so touchpad बहुत ज़्यादा यूज़ करने से वो fail हो जाता है, वो एक परश्टीगी हो जाता है, वो प्रेस ही रह जाता है, तो इसलिए touchpad को बस आपको क्या करना है, तब यूज़ करना है, जब आ external keyboard भी लगा दो, वो आपके comfort के लिए, क्योंकि laptop का keyword जो होता है, वो बहुत ही compact, मतलब कम साइज में वहाँ पर बिठाया रहता है, तो जब आप ज़्यादा काम करते हो बैटके, तो हमेशा एक external keyboard लगाओ, और वहाँ पर आप टैपिंग करो, जो कि आपको comfort भी लोगा, इसके अलावा laptop के अंदर, जो hard disk के अदर data बढ़ा है हमारा, जिसमें बहुत सरी important file होती है, उन सभी का regular backup के लिए, आप Google Drive यूज करो, या Microsoft को OneDrive यूज करो, Google Drive का 15 GB का free मिलता है, और उसके उपर dedicated video में ने बढ़ा है, कि Google Drive कैसे इस्तमाल करना है, 15 GB free में कैसे यूज करना है उससे आप file किसे के साथ शेयर कर सकते है, अपना backup automated रख सकते है, और साथी में अगर आप Google Drive का paid version भी लेना चाहते है, तो बहुत ही कम price में आपको मिल जाता है, मतलब लगबक 2000 रुपे में आपको मिल जाता है लगबक 200 GB data, तो आप वह आपे भी अपना data store करके रख सकते है, इंपोर्टन डेटा का backup लेकर रख सकते हैं, बहुत ही इंपोर्टन डेटा, क्योंकि क्या होता है, करे बार laptop loss होता है, hard disk की planters crash हो जाते, SSD है तो well and good, लेकिन hard disk है तो आपे data loss होने के जादा chances रहते हैं, तो इसलिए Google Drive या फिर Microsoft One Drive पे अपना backup लेकर रखो, और साथी में एक frequently उसे laptop को open करना पड़ रहा है, मतलब आदे गंटे के बाते से काम आसपता है, तो उस टाइम पे आप सारे application on रख के laptop को बस आप screen बंद करके रखन दोंगे तो भी चलेगा, क्योंकि हो hybrid mode पे चला जाता है, power कम use होता है वहाँ पे, बट वहाँ पे laptop चांड हो है, तो मैं recommend कर रखो हमेशा bag में laptop रखा करो जब उसे आप इस्तमाल नहीं कर रहे हो, तो जिससे आपकी laptop का performance definitely बढ़ेगा, क्योंकि उसमें dust वगरा नहीं जाएगा, तो यह सारी सीजिए जो मैंने आप को श्टेम पाश्टेम बताए, यह सारी आप अगर आपकी laptop के साथ करते दो, जिससे आपको उपर यहापे मिल जाएगा, यहापे नीचे description में मिल जाएगा उसके लिए, तो वीडियो जरूर चेक कीजए, भई, laptop का अगर आपको speed बढ़ाना है, तो बहुत सारी चीज़े होते, उसे आप कैसे बंद कर सकते, वो मैंने setting करके दिखा है, जरूर चेक आउट कीज अपना खैल रखना, सीखते रेना, सीखाते रेना, बाई बाई